जय श्री कृष्णा दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, इस बार सावन शिवरात्रि पर बहुत ही दुर्लभ योग बनने जा रहा है, जिसके कारण सात भाग्यशाली राशियों को बहुत ही श्रेष्ठ लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। इनको धन लाभ के योग बन रहे हैं, साथ ही साथ पुत्र संतान के भी बहुत अच्छे योग बन रहे हैं। साथ ही दोस्तों, इस दिन अगर आप भगवान शंकर का पूजन करके एक वस्तु शिवलिंग पर चढ़ाकर अगर स्त्री ग्रहण कर लेती है तो निश्चित ही उसको मन वांछित संतान की प्राप्ति होती है। दोस्तों, उसकी जानकारी देने से पहले अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे मेरे आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, सावन मास में पड़ने वाली शिवरात्रि का उतना ही महत्व माना जाता है जितना कि महाशिवरात्रि का माना जाता है। इस दिन अगर सच्चे मन से भगवान शंकर का जलाभिषेक किया जाता है तो निश्चित ही उसकी मनोकामना पूरी होती है। साथ ही इस दिन देखिए, आपको भगवान शंकर का जलाभिषेक तो अवश्य करना है, साथ ही उनकी प्रिय वस्तु भांग, धतूरा, बेलपत्र भी अवश्य चढ़ाएं और साथ ही आपको एक वस्तु अवश्य चढ़ानी है, वो है शिवलिंग के बीज। आप अपनी इच्छा अनुसार एक मुट्ठी शिवलिंग के बीज अपनी मनोकामना बोलकर अवश्य चढ़ा दें और साथ ही आपको केले भी अवश्य चढ़ाने हैं। आप दो पाँच की संख्या में चढ़ा सकते हैं और अपनी मनोकामना बोलकर अवश्य ही शिवलिंग पर चढ़ा दें और भगवान शंकर का पूजन अवश्य करें। धूप दीप से उनकी आरती करें और अपनी पूजा समाप्त करने के बाद आपको शिवलिंग से शिवलिंगी के बीज जो आपने चढ़ाए हैं उसमें से ग्यारह दाने उठा लेने हैं और साथ ही जो आपने केले चढ़ाए हैं उसमें से भी आपको एक केला अवश्य ही उठा लेना है। दोस्तों, उस केले को आपको उसी दिन ग्रहण कर लेना है और जो शिवलिंग के बीज आप उठाकर लाए हैं आपको दूसरे दिन से ब्रह्म मुहूर्त में बिना कुछ खाए पिए भगवान शंकर का ध्यान करके उसमें से एक शिवलिंगी का बीज आपको निगल लेना है। आप गंगा जल के साथ भी निगल सकते हैं, वैसे भी निगल सकते हैं, मतलब थोड़ा सा आप जल ले लें और उससे निगल लें, बिना चबाए आपको शिवलिंगी का एक बीज निगल लेना है। देखना बहुत ही शीघ्र आपको मनवांछित संतान की प्राप्ति होगी। दोस्तों, ऐसे ही आपको ग्यारह दिन तक इन शिवलिंगी के बीज को ब्रह्म मुहूर्त में बिना कुछ खाए पिए निगलना है भगवान शंकर का ध्यान करके, और भगवान शंकर की कृपा से आपको निश्चित ही मनवांछित संतान की प्राप्ति होगी। इस उपाय को देखे गर्भवती महिलाएं भी कर सकती हैं। दोस्तों, इस दिन ग्रहों का गोचर बहुत ही दुर्लभ योग बना रहा है, जिसके कारण सात भाग्यशाली राशियों को बहुत ही श्रेष्ठ लाभ मिलने के योग बन रहे हैं। इनको धन लाभ होगा, साथ ही साथ संतान सुख के भी बहुत अच्छे योग बने हुए हैं। इन भाग्यशाली राशियों में सबसे पहली जो राशि है मेष, वृष, कर्क, कन्या, वृश्चिक, मकर और मीन। साथ ही इस उपाय को करेंगे तो निश्चित ही आपको मन वांछित संतान की प्राप्ति अवश्य ही होगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।